नमस्कार, मैं हूं ज्योतिष कुमार। ये सवाल है, देख लीजिए पूरा वीडियो को देखिए। एक गंडा जमीन कितना बड़ा होता है, कई दिनों का सवाल है, कई फ्रेंड्स के द्वारा सवाल किया गया है। पूरा वीडियो देखिए। एक गंडा जमीन, ये देखिए इस तरह से बना लीजिए, ये 30 फीट लंबाई का होगा और 28.8 फीट चौड़ाई होगा। एक गंडा का प्लॉट ये है, एक गंडा का प्लॉट है, 30 फीट लंबाई और 28.8 फीट, 28.8 फीट चौड़ाई होगा। और वर्ग फीट होता है आठ सौ चौंसठ वर्ग फीट होगा। एक गंडा बराबर आठ सौ चौंसठ वर्ग फीट। एक कारा बराबर यहाँ पर एक कारा बराबर 216 वर्ग फीट, वर्ग फीट इस प्रकार से। और एक गंडा बराबर कितना वर्ग मीटर? एक गंडा बराबर अस्सी दशमलव दो छः आठ वर्ग मीटर, वर्ग मीटर इतना बड़ा होता है। एक हेक्टेयर में कितना गंडा होता है इसे भी जानेंगे, पूरा वीडियो देखिए। और एक गंडा बराबर छियानवे वर्ग गज, वर्ग गज होता है। एक गंडा बराबर छियानवे वर्ग गज। और एक गंडा, एक गंडा बराबर जीरो दशमलव जीरो फाइव कानी होगा, इतना कानी होता है। और एक कारा, एक कारा बराबर जीरो दशमलव टू फाइव गंडा होगा, इतना इस प्रकार से। और एक गंडा, एक गंडा बराबर 240 धूर होता है, इतना मान होता है। ये अलग है, इसको यहाँ पर इतना से जानते हैं। आप अपने यहाँ एक धूर बराबर अड़सठ दशमलव जीरो सिक्स टू फाइव होता है, उससे नहीं, यहाँ पर इस प्रकार से जाना जाता है। और अब हम जानेंगे कि एक एकड़, एक हेक्टेयर, एक बीघा में कितना गंडा होता है। पूरा वीडियो देखिए। तो एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ वर्ग फीट होता है, वर्ग फीट। और एक एकड़, एक एकड़ बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फीट, इतना वर्ग फीट। और एक बीघा, एक बीघा बराबर सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फीट, ये सब स्टैंडर्ड है। और एक काठा, एक काठा बराबर तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फीट, इस प्रकार से। अब ये सब में कितना गंडा होगा इसको देख लीजिए। एक लाख आठ हजार नौ सौ एक हेक्टेयर बराबर लिख लीजिए, एक हेक्टेयर बराबर कितना गंडा, इसको जानने के लिए आठ सौ चौंसठ से भाग कर दीजिए, बराबर होगा एक सौ छब्बीस दशमलव जीरो फोर वन सिक्स इतना गंडा होता है। दशमलव के बाद और भी है। और यदि दस हजार वर्ग मीटर का उपयोग करते हैं तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार बटे में कर दीजिए अस्सी दशमलव अस्सी दशमलव टू सिक्स एट तो बराबर होगा। इतना करेंगे तो एक सौ चौबीस दशमलव पाँच आठ गंडा ये होगा एक हेक्टेयर बराबर इतना। दो मान का ऐसे मत कहिए, इतना का उपयोग करते हैं एक हेक्टेयर बराबर दस हजार वर्ग मीटर का तो इतना होगा। हम लोग इसका उपयोग करते हैं तो हम, हम यदि गंडा में जानना चाहेंगे तो एक सौ छब्बीस दशमलव जीरो फोर वन गंडा होगा अपने यहाँ, और आप यदि इसका उपयोग करते हैं तो इतना होगा गंडा। इसमें कंफ्यूज होने का किसी प्रकार का बात ही नहीं है। और आगे हम देखते हैं कि एक एकड़ में कितना गंडा होगा, इसको जानने के लिए एक एकड़, एक एकड़ बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ बटे आठ सौ चौंसठ कर दीजिए तो बराबर होगा ये पचास दशमलव फोर वन सिक्स सिक्स गंडा, इतना गंडा होगा। और एक बीघा, एक बीघा बराबर सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस बटे आठ सौ चौंसठ तो बराबर होगा इकतीस दशमलव पाँच एक गंडा, इतना गंडा होगा एक बीघा बराबर। आप लोग स्टैंडर्ड बीघा से यदि जानना चाहेंगे तो इतना इस प्रकार से निकाल सकते हैं। और अब हम देखते हैं एक काठा में, यानी कि एक गंडा में कितना काठा, तो एक गंडा में कितना काठा, तो एक गंडा लिख लीजिए, एक गंडा बराबर आठ सौ चौंसठ बटे तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच, तो बराबर होगा जीरो दशमलव six three four seven one zero seven four three eight काठा। ये काठा है, एक गंडा बराबर इतना काठा होगा इस प्रकार से। अब आप इसको वर्क फीट में कन्वर्ट करना चाहेंगे, एक काठा का मान, यही चीज़ मालूम है आपके पास, तो एक काठा का मान निकालना चाहेंगे तो आठ सौ चौंसठ बटे भाग कर दीजिए जीरो दशमलव six three four seven one zero seven four three eight से, तो बराबर होगा, बराबर होगा तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच। इस तरह से आंसर ला सकते हैं। आप यदि यहाँ पर जानना चाहेंगे कानी का मान, तो इस तरह से आसानी से जो है आंसर जो है ला सकते हैं। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।